हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NSW versus CMW Dream11 full stats plus info, यानी Northern Spirits versus Canterbury Magicians from the women super smash. दोस्तों वेन्यू रहेगा यहाँ का सेडन पार्क हैमिल्टन, जहाँ पे आपको अच्छे खासे रन जनरली देखने को मिलते हैं। वुमेन सुपर स्मैश में कहानी थोड़ी अलग रही है, उतने स्कोर्स नहीं बने हैं। एक मैच इस सीजन भी खेला गया था, मैच नंबर टेन, जिसमें बारिश आई थी और दस ओवर का मैच रह गया था। वो सिक्सटी एट किए थे उसमें सेंट्रल हिंट्स की टीम ने, जिसे नॉर्दर्न स्पिरिट्स ने चेस कर लिया था। इंटरेस्टिंग फैक्ट जो देखने वाला ये रहेगा कि कल भी बारिश के चांसेस हैं, तो ध्यान रखिएगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस मैच में ग्रैंड लीग पे ज़्यादा फोकस करेंगे स्मॉल लीग में, और मैं खुद भी यही करता हूँ वुमेन स्मैश में। वुमेन सुपर स्मैश में मुझे लगता है ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छे चांसेस रहते हैं। लगभग सभी का सेम टीम रहता है, एक आधा फर्क रहता है। अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेकर खेले ग्रैंड लीग में आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। यही रीज़न है कि मैं आपको सुपर स्मैश वुमेन का ग्रैंड लीग में प्रेफर करने को कहता हूँ। दोनों ही टीम्स ने तीन तीन मैच जीत लिए हैं, लेकिन आपको बता दूं कि यहाँ पे जो उम्मीद करी जा रही है, जो मुझे लग रहा है, मुझे यहाँ पे सीएम की टीम यानी नॉर्दर्न स्पिरिट्स की टीम थोड़ी वीक लग रही है, कैंटरबरी मैजिशियंस की टीम थोड़ी स्ट्रॉन्ग लग रही है, तो मैं उनको फेवर करके चलने वाला हूँ। दोस्तों अगर मैं आपको बता दूँ यहाँ पे, तो अगर आप देखेंगे कि इस ग्राउंड पे लास्ट सीजन्स में दो मैचेस नॉर्दर्न स्पिरिट ने मिलाकर खेले हैं, जिसमें उनके परफॉर्मेंस यहाँ पे केट एंडरसन है दो मैच में सैंतालीस रन, केटी गरी दो मैच में थर्टी सिक्स, ब्रूका हॉलीडे दो मैच में थर्टी थ्री रन हैं, लॉरेन हीप्स ने दो मैच में चार विकेटें ली है, सार्सफील्ड ने दो मैच में दो और ब्रूका हॉलीडे ने एक मैच में एक विकेट भी लिया। तो इनका एक आप तैंतीस रन भी देख सकते हैं और विकेट भी देख सकते हैं। ये इनफैक्ट ये दो मैच में एक होना चाहिए। I think दूसरे मैच में इनको बॉलिंग ही नहीं मिली थी, बट आप ध्यान ये दें कि ये जो प्लेयर्स है ये परफॉर्मेंस दे रही हैं। लास्ट पांच मैचेस जो इन्होंने आपस में खेले हैं उसमें से चार सीएम वुमेन जीती हैं, यानी कैंटरबरी मैजिशियंस। यही रीज़न है कि मैं कह रहा हूँ कि ये थोड़ी स्ट्रॉन्ग है। बाकी it's a T twenty game और दोनों टीम्स ऐसी हैं, रिसेंटली भी सीएम वुमेन ने ही इनको हराया था, तो इसीलिए फोकस आप ज़्यादा कर सकते हैं कैंटरबरी मैजिशियंस की टीम पे। रिसेंट जो फॉर्म रही है उसमें आप देखेंगे पाँच में से केवल एक नॉर्दर्न स्पिरिट्स जीता है, जबकि कैंटरबरी मैजिशियंस दो जीती है और एक उनका नो रिजल्ट भी रहा है। एंड डिनोट कर रहा है नो रिजल्ट। बाकी अब चलते हैं हम इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। प्रोबेबल इलेवन में बिल्कुल ही मुश्किल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बारह लोगों का ही स्क्वाड है, बारह ही लोग में से कोई ग्यारह खेलेंगे। तो यहाँ पे मुझे लगता है मकाइला टेम्पल्टन को बाहर रखा जाएगा और लगभग ये आपको बल्लेबाजी क्रम देखने को मिल जाएगा। ब्रुका हॉलीडे यहाँ पे ओपनिंग करेंगी केट एंडरसन के साथ, फिर आएंगी केटी गरे। ये थ्री इनकी जो है ये बेस्ट बैट्समैन है। फिर ऑलराउंडर्स में इनके पास इमार रिचर्डसन और फेलिसिटी लेडन डेविस है। फेलिसिटी आपको I think ये आपको बॉलिंग सेक्शन में मिलेंगी जब अपनी टीम क्रिएट करेंगे, लेकिन इनको आप ऑलराउंडर ही मान के चलें। लूसी बाउचर है, Nancy Patel very good bowler हैं, ध्यान रखिएगा। मेडी हाइड हैं, एनी इवाट इनके लिए विकेट कीपिंग करेंगी, बल्लेबाजी कुछ खास नहीं करती है, इनकी मेजर विकेट कीपर्स इंजर्ड हैं तो इनको खिलाया जा रहा है। जनरली आप इनसे सिर्फ स्टंपिंग्स ही एक्सपेक्ट करें, ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट ना करें। शार्लेट सासफील्ड है और लॉरेन हीप्स है। दोस्तों ये सारे स्टैट्स मैंने आपको यहाँ बता दिए क्या सीजन में इनकी परफॉर्मेंस रही है। इनकी टॉप प्लेयर रही है केटी गरे सात मैच में 184 रन, केट एंडरसन सात मैच में 142 रन यानी 142, फेलिसिटी लेडन डेविस ने छः मैच में 94 रन किए हैं, सात मैच में 87 इमा रिचर्डसन। ये इनकी जो है टॉप फोर बैट्समैन है। इनफैक्ट आप ब्रुका हॉलीडे और नैन्सी पटेल को भी ध्यान रखें, ये आप इनके टॉप सिक्स बैट्समैन माने, फिर आप देखेंगे बिल्कुल ही लो स्कोर्स हैं। तो ये छः जो हैं बल्लेबाजी के लिए आप ध्यान रखें, यही रन करती हैं, इसके बाहर ज़्यादा प्लेयर्स रन नहीं करती। बॉलिंग में भी यही प्लेयर रिपीट हो रहे हैं। अब देखो हमने छः प्लेयर यहाँ मार्क किए हैं, उनमें पहली है नैन्सी पटेल रिपीट हो रही हैं, तो इनको तो लेना है, बॉलिंग में भी चल रही हैं। सेम चीज़ Felicity Leddon Davis, Emma Richardson, Brooke Holliday, ये चारों प्लेयर इस कैटेगरी में भी आती हैं, तो आप चारों प्लेयर को लेकर चलेंगे तो आपके मेजर प्लेयर्स इस टीम से कवर रहेंगे। लॉरेन हीप्स एक अच्छी बॉलर है, बीस दशमलव दो ओवर किए इन्होंने सात मैचेस में, पांच विकेटें ली है। लूसी बाउचर ने सात ओवर ही किए लेकिन तीन विकेटें ली और रिसेंटली वाले मैच में भी दो विकेट्स निकाल के आई हैं, उसी मैच में उन्होंने बॉलिंग करी थी अच्छी। बाकी सार्सफील्ड ने भी एक विकेट निकाली है, जो कि ओवर काफ़ी डाले हैं। अब हम चलते हैं कैंटरबरी मैजिशियंस की टीम के ऊपर। फ्रैंकी मैके इनके लिए ओपनिंग करिए नेट कॉक्स के साथ, फिर आएंगी एमी सदरवेट। आप जानते हैं एमी सदरवेट कितनी अच्छी प्लेयर है, कीवीज़ के लिए खेलती आ रही हैं। कीवीज़ नहीं कहना चाहिए, मेन टीम को कीवीज़ बोलते हैं, वाइट फर्न्स बोलते हैं न्यूजीलैंड वुमेन टीम को, उनके लिए खेलती आ रही हैं। और केट इब्राहिम है, जकिंता सेवेज है, कर्स्टी नेशन नंबर छः पे, ली तहूहू नंबर सात पे, मेलिसा बैंक्स आएंगी नंबर एट पे, लॉरा ह्यूज इनकी विकेट कीपर आएंगी नंबर नौ पे। दोस्तों ये भी वैसे स्टंपिंग ही कर रही हैं, ज़्यादा पॉइंट्स जो इनके आपको दिखेंगे स्टंपिंग से ही दिखेंगे। फ़र्क क्या आ रहा है, फ़र्क क्या आ रहा है कि इनकी टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो इनके ज़्यादा स्टंपिंग के चांसेस हो रहे हैं। अब यहाँ पे अगर आपको आधा क्रेडिट कम पड़ रहा है तो आप दूसरी विकेट कीपर ले सकते हैं, नहीं तो आप लॉरा ह्यूज को ही लेके चलें। गैबी सुलिवान है नंबर दस पे, ग्यारह पे आपको दिखेंगे सारा एम्यूजन। बेंच पे आपको एमा किंस दिखने वाली हैं। मोस्ट रन आप देखेंगे इनकी टीम से केट इब्राहिम ने किए छह मैच में एक सौ छियासी, हल्का सा ही पीछे हैं एमी सदरवेट छह मैच में एक सौ तिरासी और फ्रैंकी मके छह मैच में सेवेंटी सिक्स। ये तीन जो हैं इनकी सबसे मेजर बैट्सवुमन है। उसके अलावा आप देखेंगे किसी ने कुछ खास रन किए नहीं है, तो आप इन तीन पर रिलाई ज़रूर करें और तीनों को लेकर चलें क्योंकि ये मेजर रन भी करती हैं और यही आपको बॉलिंग भी करती दिखेंगी, फ्रैंकी मके भी, एमी सदरवेट भी। एमी सदरवेट ने ओवर्स अच्छे खासे डाले हैं, चाहे विकेट सिर्फ एक मिला। फ्रैंकी मकई ने तो नौ विकेट्स भी लिए हैं। केट इब्राहिम इनकी टॉप प्लेयर रहेंगी बैट्सवुमन के हिसाब से। अब देखेंगे ओवर वो खास नहीं करती हैं, तो ये ध्यान रख के चलना आपको गिवन ऑलराउंडर सेक्शन में है, लेकिन केट इब्राहिम को आप एज बैट्सवुमन ही मान के चलने वाले हैं, मेजॉरिटी टाइम्स वो बॉलिंग नहीं करती हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे ली तहूहू नौ मैच में तीन विकेट्स निकाल चुकी हैं, ऊपर भी आ रही हैं बल्लेबाजी करने, वैसे न्यूजीलैंड के लिए काफ़ी नीचे आती हैं, लेकिन ये डोमेस्टिक मैच है, ऊपर भेजा जा रहा है, कुछ खास कर नहीं पाई दो अभी तक। यहाँ पे जकिंता सेवेज है, दस मैच दस ओवर करके इक्यासी पे दो, मेलिसा बैंक्स ने एक ओवर करके एक विकेट लिया है। ये हो गया इनका टीम का परफॉर्मेंस। चलिए अब हम अपनी टीम कर लेते हैं। दोस्तों अगर आप टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े, एक लाख इकतीस हज़ार लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ चुके हैं। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही में वहाँ जुड़ के आप ये भी ध्यान रखें कि ये सारे स्टैट्स जो हैं मैं अपडेट करता रहूँगा, जो भी मुझे ज़रूरी लगता है कहाँ पे, हमारी वेबसाइट पे। तो आप cric11forecast dot com हमारी जो वेबसाइट है उसको विजिट ज़रूर करें, वहाँ पर आपको ये सारे स्टैट्स भी मिल जाएंगे और स्टैट्स के साथ साथ आपको जो भी नेसेसरी अपडेट देना हुआ मैं वहाँ पर डायरेक्टली अपडेट कर सकता हूँ, चाहे रात हो चाहे दिन हो, वहाँ पर ईजिली मैं अपडेट कर पाऊँगा।
दोस्तों, जब आप अपने विकेट कीपर सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे आपको तीन विकेट कीपर दिख जाएंगी। ओलिविया लॉब तो खेलने नहीं वाली, तो आप इवाट और लॉरेन ह्यूज को देखें। अब दोनों में जैसे कि मैंने आपको बताया फ़र्क यही है कि यहाँ पे ज़्यादा विकेट कीपिंग स्टंपिंग के चांसेस एल ह्यूज के हैं, ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है। अगर आप पास हाफ क्रेडिट कम बचा तो इवाट को ले लेना, अगर आप पास क्रेडिट रहा तो एल ह्यूज को ले लेना। ये चलते हुए हम लास्ट में देखेंगे हमारे पास कितना क्रेडिट है। मुझे पता है मुझे कौन सी लेनी है, लेकिन मैं आपके सामने ऐसे जान के करता हूँ ताकि आप समझ पाए मैं सोच क्या रहा हूँ, क्योंकि मैं आपको टीम दे दूंगा तो आप टीम कॉपी कर लेंगे, लेकिन मैं यहाँ पर आपके लिए पूरा दिखाने आता हूँ आपको कि मेरी क्या सोच है। उसके बाद आप अपनी सोच मिलाएं, अपनी टीम करें। आप पास तो दो लोगों की सोच रहेगी, मेरी भी अपनी भी बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करें। ये टीम प्रोवाइड चैनल नहीं है, हालांकि मैं आपको एक काइंड ऑफ अपनी टीम दिखा जरूर देता हूँ, वो मेरी तरफ से आपके लिए कि मैं अपनी टीम दिखा रहा हूँ, लेकिन फोकस analysis पे करें। बल्लेबाजी सेक्शन में मैं सबसे पहले एमी सदरवेट को लूँगा, वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर, ब्रुका हॉलीडे को लूँगा। ये दो प्लेयर्स को लेने का रीज़न बहुत साफ है, दोनों काफ़ी अच्छी बल्लेबाज हैं, दोनों ओवर कर सकती हैं। तो ये तो हमारी तरफ से दो ऑलराउंडर ही हो गई एक तरह से। लास्ट प्लेयर जो है मैं केट एंडरसन लूँगा, इन्होंने इस ग्राउंड पे भी अच्छा किया और वैसे भी अच्छी प्लेयर हैं। केटे गरे वेरी गुड प्लेयर, काफ़ी अच्छी बैट्समैन है। लास्ट सीजन तक तो लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी करते थे, इस सीजन थोड़ी सी आप कह सकते हो कि एवरेज स्कोर्स कर रही है, फिर भी टीम की टॉप स्कोरर है, ये नहीं भूल सकते। अब हमारे पास क्रेडिट कम है जिस वजह से मुझे केट एंडरसन को लेना पड़ रहा है। उम्मीद करते हैं कि हमारा क्रेडिट सेव करते हुए केट एंडरसन भी लगभग उतने पॉइंट जरूर दे दें। मेलिसा बैंक्स हैं, एल बाउचर हैं, एल बाउचर को फिर भी ट्राई कर सकते हो। नेट कॉक्स, कर्स्टी नेशन में कुछ खास आपको इनमें से ट्राई करने को नहीं बोलूँगा। ऑलराउंडर सेक्शन में जाके फ्रेंकी मैकाय हैं, बिल्कुल लेना है टीम में, आपको रन्स भी करके देंगी, नौ विकेटें ले चुकी हैं ऑलरेडी, अच्छी बॉलर हैं। मार रिचर्डसन हैं, आयरलैंड के लिए पहले खेल चुकी हैं, वैसे भी काफ़ी अच्छी प्लेयर है, ऑलराउंडर है, मीडियम पेस करती है, रन्स करती हैं, इनको भी लेके चले। नैन्सी पटेल हैं जो कि आपको ओवर्स भी करके देंगी, रिसेंटली काफ़ी अच्छी फॉर्म में है, टॉप विकेट टेकर बन चुकी है नॉर्दर्न स्पिरिट्स की, लोअर ऑर्डर में आके रन्स भी कर सकती हैं। अब यहाँ पे केटी इब्राहिम है, जिनको मैंने आपको बोला था आपको एज बैट्स वुमन देखना है, एज आपने बॉलर नहीं देखना, ऑलराउंडर नहीं देखना, तो ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रख के चले। लेकिन एक जो फैक्टर बन रहा है, I think इन्होंने अपना जो बेस्ट स्कोर है रिसेंटली एटी रन्स का, वो नॉर्दर्न स्पिरिट्स के आगे ही किया है, एटी फोर का था I think, तो वो ध्यान रख के चलें, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे में रह सकती हैं केटी इब्राहिम इस लॉजिक से। लेकिन जकिंता सैवेज भी हैं, एक बहुत अच्छी ग्रैंड लीग की डिफरेंशियल प्लेयर। मैंने आपको सबसे पहले बोला था आपको ग्रैंड लीग इन मैचेस में फोकस करनी है, तो वो प्लेयर जो आपको फोकस करनी है उसमें जकिंता सैवेज आ जाती हैं। जकिंता सैवेज के अलावा यहाँ पे केटी गर्रे आ जाती हैं, ये दो प्लेयर्स हैं, ठीक है। और राउंडर सेक्शन में के बाद हम बॉलिंग सेक्शन पे चलते हैं, जहाँ गैबी सुलिवन को लेना है, टीम की अच्छी बॉलर है। फेलिसिटी लेडन डेविस विकेट्स भी निकालती है, रन्स भी करती हैं। सारा एम्यूसन ने दो मैच में चार विकेटें निकाली हैं इस ग्राउंड पर, very good player. Lauren Heaps हैं, ये भी विकेट्स निकाल लेती हैं। ली, ली तहुहू हैं, जिनको आप लेना चाहें ले सकते हैं, लेकिन फ़र्क क्या आएगा यहाँ पे मैं अभी के लिए इन्हीं तीनों को ले रहा हूँ और विकेट कीपिंग में मैं अपने टीम में जान के ई वाट ई वाट ले रहा हूँ। वो अब क्यों ए ई वाट ले रहा हूँ आप समझ पाएंगे। मेरे पास केवल नाइन एंड हाफ क्रेडिट हैं और मैं पहले ले लेता शायद आपको तब पता ना लगता। आप देखेंगे नाइन एंड हाफ क्रेडिट हैं तो मैं केटी गर्रे को भी ले पाऊंगा और मैं यहाँ पे केट इब्राहिम को भी, लेकिन डिसीजन फैक्टर एक ही प्लेयर को ले सकते हैं दोनों में से, किसको लिया जाए।
मैक्सिमम लोगों ने केट इब्राहिम को लिया, हम भी यही करेंगे, लेकिन Katie Gurrey actually is one of my favourite players. Women super smash अगर आपने आखिरी एक दो साल में फॉलो किया है, ये अकेले ही अपने दम पे बल्लेबाजी से मैच जिता देती थी। टीम के वन फोर्टी रन होते थे तो साठ सत्तर इनके रहते थे। इस सीज़न कहानी कुछ और है, लेकिन प्लेयर अच्छी हैं, ये ध्यान रख के चलें। दोस्तों अब आपने अपनी ग्रैंड लीग टीम्स के लिए मैं फिर आपको बता रहा हूँ किन पे ध्यान रखना है। केटी गर्रे पे ध्यान रखना है, केटी गर्रे के अलावा आपने जकिंता सेवेज पे ध्यान रखना है। और बॉलिंग सेक्शन में जो बेस्ट पिक्स हैं, आप अपनी बॉलर्स रोटेट करेंगे, वॉच आउट, ठीक है। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ ग्रैंड लीग में क्या करना है ताकि आप ध्यान रखें। मैं खुद भी ग्रैंड लीग ही खेलने वाला हूँ इस मैच में। आप ध्यान रखेंगे लॉरेन हीप्स आपके लिए अच्छी प्लेयर हैं, मैं आपको टिक ही करके दिखाता हूँ। लॉरेन हीप्स हैं, ली तहू हैं, सार्सफील्ड को कर सकते हो बट ज़्यादा नहीं करना, एक दो टीम में ही करना, और कोई प्लेयर मुझे दिख नहीं रही ट्राई करने वाली। एम हाइट खेलने वाली है, लेकिन मैं कुछ खास आपको ट्राई करने को नहीं कहूँगा। बेसिकली ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक्स रहेंगी, जो भी चलता है आपका काम करके देगा। मैं जिनको ट्राई करूँगा, ली तहू उनका इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है, प्लस लॉरेन हीप्स को, ठीक है, ये देख के चलेंगे। टीम प्रीव्यू के साथ साथ मैं आपको अपनी कैप्टन वाइस कैप्टन भी बता देता हूँ। मेरी कैप्टनसी यहाँ फ्रेंसी फ्रैंका मैको को जाएंगी, काफ़ी अच्छी बल्लेबाज कर लेती हैं, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करती हैं, टॉप विकेट टेकर जा रही हैं टीम की। अब यहाँ वाइस कैप्टनसी थोड़ा टफ चॉइस है, या तो आप इमार रिचर्डसन को ले लें या फिर आप फेलिसिटी लेडन डेविस को लेकर डिफरेंशियल जा सकते हैं। ग्रैंड लीग में ये करना है इनको कैप्टन वाइस कैप्टन, ठीक है, क्योंकि लोगों का ध्यान ऑलराउंडर्स पे रह जाता है। हम एक बॉलर को करके जाएंगे जो कि एक्चुअली ऑलराउंडर हैं तो फ़ायदा मिलेगा, लेकिन मैं जा रहा हूँ वाइस कैप्टनसी न्यूजीलैंड की फॉर्मर कैप्टन के साथ, एमी सदरवेट के साथ। तो ये मेरी टीम बनती है जिसमें मैंने मैकाई और सदरवेट को कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। मैंने आपको बोला था मैं इस टीम को फेवर करूँगा, काफ़ी हद तक आप यही देख रहे हैं मैंने फेवर की है क्योंकि इन्हीं की कैप्टन वाइस कैप्टन है। अब विकेट कीपर तो दोनों ही टीम से बल्लेबाजी नहीं कर रही, तो मैंने यहाँ पे इवाट को ही ले लिया, जो कि मुझे शायद से कुछ पॉइंट दे दें, स्टंपिंग से नहीं भी देती तो उन्होंने आधा क्रेडिट बचाया था मेरा। अब यहाँ आपको एक और प्लेयर अगर इस टीम की लेनी है तो आप कर सकते हैं, लेकिन आप ध्यान रखें यही इनकी मेजर परफॉर्मर्स हैं, चाहे बल्लेबाजी हो चाहे गेंदबाजी। मैंने उनकी पाँच अच्छी बॉलर्स कवर किए हैं इसमें, क्योंकि सदवेट और मकई बॉलिंग भी करती हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई। छोटा वीडियो था ताकि मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ, मैंने जल्दी भी बताया, लेकिन कोई ऐसी चीज़ नहीं रहनी चाहिए जो आपको समझ ना आई हो, वही मेरी कोशिश थी इस वीडियो में। अच्छी सी टीम करके ग्रैंड लीग रैंक्स लाने की कोशिश करें। टेलीग्राम में नहीं जुड़े तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा।